रिपुद्मन सिंग मलिक की हत्या के दो आरोपी गिरफतार कनाडा में हुआ था हमला बिहार पटना आतंक मापांक मामले में धरपकड जारी राष्ट्रिय जाच एजेंसी की टीम दरभंगा पहुँची भारी पुलिस बलकी तैना थी बिहार फुलवारी शरीफ पी एफाई मामले में राष्ट्रिय जाच एजेंसी टीम ने मोतिहारी के चक्या में पी एफाई नेता के आवास पर छापेमारी की करनाटक में पकड़े गए आतंकियों से मिली संसनीखेज जानकारिया आत्मगाती हमला करने की थी योजना हिंदूओं को सुरक्षित रखें करनाटक में पार्टी कारेकरता की हत्या के बाद भाजपा में आग बेल्लारिस में एक मस्जिद पर भीड को पत्राव करने से रोकने के लिए पुलिस की कारवाई में कम से कम चार कारेकरता घायल हाइदराबाद की ये दो बहने आपस में सिर से जुड़ी है तमाम चुनौतियों के बावजूद उन्होंने 12 वी बोर्ट के रिजल्ट में शांदार प्रदर्शन किया प्रवीन हत्याकान करनाटक के मुख्यमंत्री के राजनीतिक सचिव ने दी इस्तीफे की धमकी प्रवीन के हत्यारों के खिलाफ कारवाई की मांगवाली याचिका के साथ मुख्यमंत्री बसवराज बोमें से मुलाकात के बाद रेनुकाचारे ने यह बात कही मध्यरात्री में बोम में इने वर्षगाट समारोह रत कर दिया कमांडो फोस की स्थापना की मन्की पॉक्स वेग्यानिकों ने खोज लिया है मन्की पॉक्स का जिन्दा वाइरस टेस्ट किट बनने का तरीका इलाज और वैक्सीन होगी आसान भारत में पिछले 24 घंटों में कोविड उन्नीस के 18,313 मामले आय और 57 लोगों की मौत हुई सक्रिय मामले घटकर 1,45,026 हो गए दिल्ली से मेरट रैपिड रेल, दिल्ली से मेरट करीब 80 किलोमीटर दूर है इसमें अमूमन 2-3 घंटे का समय लगता है लेकिन ख्षेत्रिय रेल की मदद से अब यह सफर एक घंटे में पूरा हो सकेगा अपने पहनावों की वजह से सुर्खियों में रहने वाले बॉलीवूड अभिनेता रणवीर सिंग अब बिना कपडों की तस्वीरे खिचवाने और शेयर करने की वजह से चर्चा में है दूसरी ओर इन तस्वीरों की वजह से रणवीर सिंग पर अशलीलता फैलाने का माम दर्ज किया गया है मानसूनसत्र गांधी प्रतिमा के सामने रात भर चला निलंबित सांसदों का धर्ना कई मच्छर काटने से हुए परेशान हम सभी के लिए अपमान्द बंगाल के मंत्री के करीबी के घर से करोडों की बरामदगी पर टीमसी के प्रवक्ता बोले इस ट्रक में अर्पिता मुखर जी के दूसरे फ्लैट से बरामद नगदी और सामान ले जाएगा एडी विडियो वाइरल मानसून सत्र राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ कॉंग्रेस सांसद अधीर चोधरी की राष्ट्रपतनी वाली टिपनी पर कॉंग्रेस ने भाजपा से माफी मांगी